नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं दलिया, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा कटोरी दलिया और एक बड़ी चम्मच मैंने देसी घी लिया है। गैस पे चढ़ा दिया मैंने प्रेशर कुकर, जिसमें मैंने डाल दिया है घी। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है, ना हमें स्लो रखनी है, ना फुल रखनी है। यहाँ पे मैंने लिया दो लौंग और दो इलायची, जिसको मैंने घी के अंदर डाल दिया है। इसमें मैं डाल देती हूँ दलिया और इसको हमें अच्छे से भूनना है। यहाँ पे अगर गैस की फ्लेम आपकी फुल रहेगी तो आपका दलिया जो वो जल जाएगा, फिर वो टेस्ट नहीं आएगा। तो हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है और पलटे से या चम्मच की सहायता से इसको इस तरह से मिक्स करते हुए अच्छे से सेकना है। हमें इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। आप इस तरह से एक बार दलिया बनाकर खाओगे तो हलवा बना के खाना भूल जाओगे, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, दलिए का हल्का सा कलर चेंज हुआ है। हमें और इसको अच्छे से सेकना है। दलिया घी में डालने के बाद हल्का सा फूल जाता है। एक से दो मिनट इसको मैं और सेक लेती हूँ। लीजिए, जो दलिया है वो सीख चुका है अच्छे से। यहाँ पे मैंने लिया एक गिलास पानी, जो मैंने डाल दिया है दलिया के अंदर। नमक अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और ढक्कन लगा देती हूँ। एक सीटी आने तक हमें इसको अच्छे से पकाना है। एक सीटी हमारी आ चुकी है और हमारा दलिया भी तैयार हो चुका है। यहाँ पे मैंने लिए दाना चीनी। आप चाहो तो पिसी हुई चीनी डाल सकते हो, पर मुझे दाना चीनी पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ पे दाना चीनी ली है। इसमें मैं डाल देती हूँ देसी घी। और लीजिए, आपका दलिया बन के तैयार है। आप देख सकते हैं ये ना ज़्यादा गाढ़ा हुआ है और न पतला। हमें ऐसा ही दलिया बनाना है। आप इस तरह से बनाइए, खाइए, फिर बताइए कमेंट्स में कैसा लगा। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।